नमस्कार। Conversation with Vivek, let's talk life. मैं ये छोटे छोटे वीडियोस बना रहा हूँ और अपने experiences शेयर कर रहा हूँ ताकि आपको मेरे एक्सपीरियंस से कुछ मदद मिल जाए, कुछ दिशा मिल जाए, कुछ सीखने को मिल जाए। हुआ यूँ कि मैं जब मुंबई आया और मैंने श्री महेश भट्ट जी की यूनिट को ज्वाइन किया तो सर फिल्म की शूटिंग के लिए मैं चर्नी रोड विल्सन कॉलेज पहुंचा। तो सबसे पहले तो गेट पर एक दाढ़ी वाले बंदे ने मुझे रोक लिया, ए किधर किधर कहाँ जा रहे हो, एक्टर बनने आया हो? तो मैंने नहीं डायरेक्टर। बोले हाँ फिर जाओ। वो एक्टर था, इनसिक्योर था, उसको लगा कि ले एक और एक्टर बनने आ गया और हमारा कंपटीशन बढ़ जाएगा। मैं अंदर गया, बहुत केओस, लाइट्स बड़ी, कैमरा, कौन क्या बात कर रहा कुछ समझ में नहीं आ रहा था। मैंने देखा नसीर भाई और भट्ट साहब जो हैं वो इंग्लिश में आपस में कुछ डिबेट कर रहे थे, शायद सीन के बारे में। पूरा माहौल देखा, मैं डर गया। मेरे को लगा ओ ये भाषा, ये टेक्निकल चीज़, ये सब तो मुझे आती नहीं है। मैंने चलो जबलपुर वापस, यहाँ तो सर्वाइव करना बहुत मुश्किल है। उतने में मैंने कॉर्नर में देखा कि दो असिस्टेंट आपस में लड़ रहे थे। मैं धीरे धीरे करके उनके पास गया तो दूसरा चिल्ला रहा था, मैं क्यों कॉपी करूँ, तुम लिखो, तुमको ज़्यादा हिंदी का शौक है, तुम ज़्यादा अच्छी हिंदी लिख सकते हो, तुम बिहार के हो, तुम यहाँ के हो। तो मैंने बोला कि मैं कर दूँ कॉपी, कौन हो तुम? मैंने वो चीफ सर ने मुझे भेजा है और उन्होंने कहा शूटिंग देख सकते हो, आता है तुमको हिंदी लिखना आता है और कॉपी बनानी, कार्बन कार्बन रख के नीचे, उस समय में जेरोक्स से फोटो कॉपी नहीं होती थी। बोला हाँ मैं कर देता हूँ। क्या कर देता हूँ, वहाँ पे बॉस चिल्ला रहे हैं जल्दी करो। तो क्लिप बोर्ड लिया, फटाफट मैंने कार्बन पे कार्बन लगाया, पेपर लगाया, और हिंदी में तो हम जबलपुर वाले मास्टर, हमने फटाफट फटाफट हिंदी में पूरे डायलॉग लिखे, जो सीन था वो कॉपी किया, तीन से चार कॉपी बनी, जाके भट्ट साहब को दिया, नसीर भाई को दिया और सीन शुरू। तो जब मैं जिस चीज़ से डर रहा था कि मैं हिंदी भाषी हूँ और ये तो पूरा अंग्रेज़ वर्ल्ड है, मैं सर्वाइव कैसे करूँगा, जिसे मैं अपनी कमज़ोरी मान रहा था वो मेरी सबसे बड़ी ताकत बन गई। उस सीन की कॉपी करने की वजह से मैं परमानेंट हो गया। मुझे हमेशा सीन को ज़ेरॉक्स मतलब कॉपी करना, actors को देना, बॉस को देना, धीरे धीरे करते करते सीन स्टेजिंग में इन्वॉल्व हो गया। सारे actors मुझे अपनी वैन में बुलाया करते, तुम पढ़ो चलो, आमिर, अक्षय, सैफ, ट्विंकल, शाहरुख, नसीर भाई, यहाँ तक कि सत्यदेव दुबे जो कमर्शियल नॉन कमर्शियल थिएटर के गुरु माने जाते हैं, क्रिमिनल फिल्म के टाइम पर भी नाग भाई, रम्या कृष्णन, हीरा राजगोपाल, जेंटलमैन फिल्म के टाइम पर, और ऐसे करते करते एक बहुत कमाल का एक कनेक्ट बन गया। और मैंने ये तलाश कर लिया कि मेरा यूएसपी मतलब यूनिक सेलिंग पॉइंट क्या है, कमांड ओवर लैंग्वेज। तो फिल्म लाइन में जुड़ने वाले या इवन लेखक या इवन जो ओरेटर्स हैं या जिस भी वॉक ऑफ life में आप जा रहे हैं, आपको सबसे पहले आपको ये तलाशना है कि आपके अंदर ऐसी कौन सी चीज़ है जिसकी वजह से दुनिया आपके पास आएगी, जिसे आप यूनिक सेलिंग पॉइंट कहते हैं। सबके अंदर है, हम सबका जो थंब इंप्रेशन है वो यूनिक है। भगवान ने एक जो थंब इंप्रेशन आपको दिया है वो किसी से मैच नहीं करता। तो आज से आपको वो अपने अंदर का यूनिक सेलिंग पॉइंट तलाशना है जिसकी वजह से आप यूनिक हैं, बस आप जानते नहीं हैं। चाहे वो लैंग्वेज में कमांड हो, चाहे वो म्यूज़िक हो, चाहे कुछ creation हो। और जब आप धीरे धीरे लैंग्वेज से जुड़ते जाएंगे तब आपको समझ में आएगा आप बहुत अच्छे लेखक हैं, आप बहुत अच्छे ओरेटर हैं, आप बहुत अच्छे एक्टर हैं। actors के लिए तो लैंग्वेज में कमांड सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। उसके लिए आपको क्या करना है कि 10 पेज यानी 5 पेज इंग्लिश, हिंदी, उर्दू, ऐसे 5-5 पेज आपको ज़ोर ज़ोर से बोलकर लिखना है। पुराने गानों को उठा लीजिए, पुराने गानों को गाने के बदले उनको ज़ोर से पोइट्री की तरह बोलना है। रंग और नूर की बारात किसे पेश करूं, ये मुरादों की हंसी रात किसे पेश करूं। जैसे गुलजार साहब का एक बड़ा फेमस गाना है फ़ारसी में, जो उसका पहला फ्रेज़ है, ज़िहाल मिस्की मकुन बरंजिश बहाल हिज्र बेचारा दिल है, सुनाई देती है जिसकी धड़कन तुम्हारा दिल या हमारा दिल है। तो आप इसको जब बोलते जाएंगे, लिखते जाएंगे, बोलते जाएंगे, याद है पुराने लोग बोलते थे कि लिख लिख के याद करो, visual memory is stronger than sound memory. तो आप अपने अंदर का वो यूएसपी ढूंढिए, लिखना और बोलना शुरू कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। अचानक आपको कोई भाषा नहीं आ जाएगी, अचानक आपकी पर्सनालिटी में, अचानक आपके अंदर एक यूएसपी पैदा नहीं हो जाएगी। जो है आपके अंदर वो उठकर ऊपर आ जाएगी। तो आज से आपको ये एक नई journey शुरू करनी है अपने अंदर की यूएसपी। अगर आपके अंदर कोई ख़ास बात नहीं है तो आप एक आम आदमी हैं, आपकी किसी को ज़रूरत नहीं है, आप भीड़ हैं, आप क्राउड हैं, मगर आपका जन्म किसी बड़े पर्पस के लिए हुआ है। तो let's begin, let's begin a new life with a new addition. हर दिन आपको कुछ ना कुछ अपनी पर्सनालिटी में नया ऐड करना है। अगर कोई स्पोर्ट्स नहीं खेला है, आज से शुरू करते हैं। कोई बुक नहीं पढ़ी है, आज से शुरू करते हैं। किसी कंट्री के बारे में नॉलेज गेन करना है, आज से नॉलेज गेन करते हैं। दुनिया जो है वो बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं, अब तो ग्लोबल एक पूरी बड़ी फैमिली की तरह हो गई है। प्रॉब्लम यह है कि आप जागे नहीं हैं अब तक, और आपने अभी तक अपने अंदर का यूएसपी, यूनिक सेलिंग पॉइंट ढूंढा नहीं है। तो let's talk life, let's begin a new life, conversation with Vivek Sharma. और देखते रहिए यूट्यूब का ये channel filmzone creations LLP। मैं आपसे मिलता रहूंगा और अपने एक्सपीरियंस शेयर करता रहूंगा। जय हिंद।